एक इच्छादारी टाइगर इसे सिकारी के सामने आ जाती है सिकारी ने घबरा कर उस पर तीर चला दिया था तो टाइगर उस पर हमला करके जंगल के अंदर भाग जाती है अब सिकारी भी उसके पीछे जाने लगता है उसको जंगल में एक आदमी मिलता है जो कुछ कहे रहा तबी सिकारी को सक हो जाता है और उस पर हमला कर देता है क्योंकि ये वही इच्छादारी टाइगर था जिसने एक इनसान का रूप ले लिया था उस जंगल के अंदर एक छोटा बच्चा भी था और उसके सामने एक आदमी उसकी तरफ बंदूक लेकर खड़ा होता है लेकिन तबी आदमी की आँखे बदल जाती है और वो टाइगर का रूप लेकर लड़के को मारने वाला था कि एक तीर आकर टाइगर में गुश जाता है उस सिकारी ने टाइगर को निप्टा दिया था लेकिन एक दूसरा इच्छादारी टाइगर छिपकर ये सब देख रहा था अब वो एक घर के पास आजाता है और वहाँ का कुटा उस पर भोकने लग जाता है जिससे घर के लोग साफदान हो जाते हैं लेकिन वो टाइगर एक महिला का रूप लेकर अंदर आजाती है और उनको लगता है कि ये एक इंसान है लेकिन तबी महिला अपने असली रूप म आकर लड़की को निव्टा देती है